नमस्कार दोस्तों आपका फिर से स्वागत है आपके अपने एजुकेशनल चैनल में दोस्तों आपनों के सपोर्ट को देखते हुए मुझे काफी खुशी हो रही है और मैं आपनों के सामने आज फिर से एक और पीर्टी जेनल एप्रिट्टूट का टेस्ट लेकर आया हूं और वमीद करता हूं आपको यह जनल एवजनस का वेपर जो है जाया आप पीरटी का दे रहे हो पीजटी का एकजम दे रहे हो टीजडिक का क्योंकि यह थींग चैनल के लिए प्वाल कलिए इन्पॉट्टेंट है जो किसी भी सब्जेक्ट की तियारि कर रहे हैं ठीचिंग करना है पैसेश को फिर भी आज मैं फिट से आपके सामने एक पैसेश को में लेकर आया हूँ कि हम आपको कम से कम एक मोटा मोटा आईडीय आजाए शूरू होने इससे पहले की जो आपके पेपर का पैसेश आएगा किसी दुप क्वाूज की उसका लेवल कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता दोस्तों तो बहुत सिंपल वी में वह आता है और सिंपली उसके अंसस पे होते हैं तो चलिए हम देख लेते हैं इसको ठीक है क्योंकि ये पैसे मैंने इसले लिया कि स्वामवी कनन जी जो हमारे एक तरस से कह सकते हैं कि लीडर रहे हुए हैं ठीक है शिक्षा के छेत्र में खास दोर से और उनका मेरे एक तरस से कह सकता हूँ कि अपनी लाइफ का में उन्हें हिरो मानता हूँ तो उनका पैसे जहां पर आता है तो मैं जरूर उसको पढ़ता हूँ तो चलिये देखते हैं स्वामिवे कानंद जी के ओपर ये पैसेज स्वामिवे कानंद had said so long as the millions live in hunger and ignorance I hold everyone traitor who have been educated at their expense pays not the least heat to them the issue has become prevalent in the recent fall from grace of the American capitalized image the andronworld.com and xerox exposures have revealed the ugly side of the western style capitalism under which in the quest for short term gains wrongdoing are overlooked as a result people have lost faith in corporate performance and those involved in it further many of those involved in these scandals were highly educated in India too we have had we have had our share of such scams in the stock market and the actors involved in them were educated men earnings of profits is no doubt the main aim of any business but if they are earned with principles they enrich people's life as the Jagatguru Sankaracharya says all for each and each for all should be the motto of enlightened man JRD Tata used to say while profit motive no doubt provides the main spark for any economic activity any enterprises which is not motivated by consideration of urgent service to the community when we talk of investing in education a question arises as to what kind of education needs to be given to the youngsters our aim is to evolve not only an affluent society but an egalitarian just, human and compassionate society for what we need people who possess not only high skills by high values as well so the need of our hour is not only skill based education but also value inspired and value based education we can find answers to present sickness in contemporary civilization in the Indian philosophy so this is the message you will see in our attention if you haven't seen it then you will see it if you haven't seen it if you haven't seen it if you have seen it if you have one more time then you will see it then you will understand it first time if you have joined us then I will tell you चाहूंगो मैं अपने स्टुएंट्स को बताता रहता हूं कि कभी भी आप पैसे सॉल्व करें तो एक बार उसे थरोली पढ़ लें तो उसके बाद आंसर में जाएं और उसके बाद से आंसर सर्च करें एक्साम टाइम में एक दम इससे जदा नहीं कर सकते लेकिन टैक्टिस आप चवाप कर रहे हैं तो उसमें आपके पास टाइम होता है तो आप एक दो बार पैसे को अच्छे से पढ़ लीजिए उसका सार समझे कि हां इसके लेना हो किसी व्यक्ति के तो लेकिन उसमें उसके अंदर जो एक मानता की भावना है वो भी रहनी चाहिए तो स्वामी कनन, चिकत्गरू, संक्राचार और जया डिटाटा के एक्सामपल्स यहां पर दिये गए हैं तो चलिए इसके बाद हम कुछ क्वेस्चन्स देखते हैं और फिर कोई आपके कमेंट हो इस पैस सिर्ट को लेकर और पसंद आए तो जरूर होताईगा चलिए शुरू करते हैं क्वेस्चन्स तो फर्स क्वेस्चन है एक जो सच्चा वेवसाही है उसका वो कैसा होना चाहिए यहाँ पर जो सही उत्तर होगा यहाँ एथिक्स भी उसमें मौजूद होने चाहिए तो बीज का सही उत्तर हो जाएगा नच्स क्वेस्चन देखते हैं और देखिए पहले जो हैं इस तरह से पैसे आते थे ठीक है पैसेज को बार बार दिया जाता था ठीक है वो अब नहीं आएगा पैसेज यही बार आएगा और फॉस्ट्स होंगे चलिए नच्स क्वेस्ट को has given the example of andron jerox etc to emphasize the point that किस पॉइंट को बताने के लिए जैसे हमने पैसेज में पड़ा की है enronjerox.com इस तरके जो वर्ड हैं वो क्यों इसके कहे हैं the western style of capitalism in is advantages we should get involved in long term gains over coming short term gains is not desirable or number तो यहां पर पहला ही उतर सही है दोस्तों the western style of capitalism in advantages और एक्जाम में समय बचाने के लिए अगर आपको पहले की सही उतर मिल गया है तो उसको सीधे से क्रॉस कीजिए और next question बढ़िए तो कि time limit भी आपको धियान रखनी पड़ती है चलिए अगला प्रशन देखते हैं which of the following would be the most appropriate definition of traitor उनके साबसे ट्रेटर की सबसे जो मेन डेफिनिसन है वो क्या होने चाहिए जैसा कि दोस्तों आप अगर बैल सुन पा रहे हैं तो आपको पता होगा कि मैं थोड़ा सा स्कूल के ही पास में रहता हूँ तो थोड़ा सा डिस्ट्पेंस जो आवाज में जो आप लोगों को लग रहा है तो थोड़ा सा उसको भी आडेस कीजेगा और हो सकते तो एरफोन आप लोग यूज़ करके सुन सकते हैं ठीक है चलिए तो हम देखते हैं कि स्वामिकान जी क नुसार ट्रेटर की क्या डेफिनिशन है मिलियंस हूँ लिव इन हंगर और इंग्नोरेंस एस्टेट पीपल इग्नोरिंग देस्टार्विंग और इलिटरेट मासेस और सोचल वरकर्स हूँ आर डूटी बाउंड अल दोस एड्टेट हूँ लूप आफ्टर दे मासेस तो यहां पर जो सही उत्तर है वो होगा तो उत्तर आपके पहले पैसेस में चुपा हुआ दोस्तों स्टार्टिंग में कि उन्हों नहीं कहा था सो लोंग एस दे मिलियंस लाइव इन हंगर और इंग्नोरेंस आई होल्ड एवरीवन ट्रेटर हूँ हैं और नजर अंदाज उन् तो मैं ऐसे लोगों को देश द्रोही मानूंगा जो पड़े लिखे हैं और लेकिन अपने फिर भी थोड़ा भी ध्यान ऐसे लोगों की तरफ नहीं देते हैं ठीक है हीट माने ध्यान देना होता है दोस्तों और ट्रेटर हो गया देश द्रोही तो देश द्रोही किने मानते और पैसिस की, जितनी जदा प्रेक्टिक्च करेंगे, उतना अपनों के अच्छा रहेगा. What are the ultimate expectations from education to be imparted to the youngsters? तो ये यंगश्टर को कैसी education देनी चाहिए और उसके क्या पर नाम चाहते हैं. To evolve an affluent society, to make people incalculate high values, to help youth acquire higher skills तो तीनों यहाँ पर सही उत्तर हैं A, B and C Next question देखते हैं What according to author is a way to improve the evils in the society? जो बुराइय हैं उनको कैसे improve किया जा सकता है? Skill oriented education, contemporary education as in the western countries High value based and skill based education Teaching of Indian philosophy So, पैसे के last में देखेगा So, the need of the hour is not only skill based education But also value inspired and value based education So, यहाँ पर right answer है हमारा third High value based and skill based education Next question देखते हैं दस्तो All for each, each for all means Everyone in the country should look for the benefit of all the others All of us should having business Our motto So, यहाँ पर जो सही उत्तर है वो पहला ही है ठीक है क्योंकि देश में क्या है सभी के हितों का जहान रखना चाहिए हर किसी ने So, इस पैसे का लास्ट प्रस्ट ने अब हम पहुं चुक है दोस्तो Which of the following Would be the most appropriate title For the above passage Education for earning wealth Establishing communal harmony Need for high skills and value oriented education So, बिल्कुल सीदे सीदे यहाँ पर उत्तर हो जाता है ठीक है हम इससे आगे जो हैं फिर question 9 number का हम सुरू करेंगे Next lesson में तो तब तक के लिए आपनों को यह पैसस देखना है और इसके बारे में comment कीज़ेगा आपनों कैसा लगा और कोई query हो तो ज़रूर आप पूछेगा Thank you friends